हाय गाइस, कैसे हो आप सब? Hope you are doing well guys. तो you all are welcome and welcome back to my channel guys. तो बहुत ही बढ़िया सी ऐसी, बहुत ही प्यारी सी ऐसी रेसिपी आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ। तो I am damn sure कि आपको आज की रेसिपी बहुत ही पसंद आने वाली है गाइस।
<laughs> तो आज हम बनाने जा रहे हैं KathiyaVaadi Bharva Mirchi, मतलब कि काठियावाड़ना bharela Marcha गाइस। तो जो आज की रेसिपी है ना, बहुत ही दमदार होने वाली है, क्योंकि जिस भी रेसिपी के साथ काठियावाड़ का नाम जुड़ जाता है ना गाइस, तो ऑटोमेटिक ही वो दमदार हो ही जाती है गाइस। और हाँ गाइस, अगर ये बारिश के मौसम में आप ये रेसिपी ट्राई करते हो ना गाइस, तो ट्रस्ट मी सबका दिल जीत लेने वाले हो आप।
तो हाँ गाइस, एक वेरी सॉफ्ट रिमाइंडर कि अगर आपको आज की रेसिपी, आज का वीडियो पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलेगा। तो चलो आगे बढ़ते हैं अपनी रेसिपी की ओर।
हाँ तो दोस्तों, यहाँ पर KathiyaVaadi Bharva Mirchi बनाने के लिए सबसे पहले तो हमने यहाँ पर 1 कप कच्चा सिंगदाना यानी कि रो peanuts लिया है और उसको हम लो टू मीडियम फ्लेम पे करीबन 2 से अढ़ाई मिनट तक रोस्ट करेंगे और ड्राई रोस्ट करना है। हाँ तो दोस्तों, यहाँ पर जैसे जैसे हम ड्राई रोस्ट करते जाएंगे ना, वैसे वैसे एक अच्छी सी अरोमा आने लगेगी और थोड़े थोड़े क्रैक हो जाएंगे अपने ये सींगदाना। तो ऑटोमेटिक ही आपको पता लग जाएगा कि अपना सींगदाना यहाँ पर कुक होके रेडी है गाइस। तो यहाँ पर सींगदाना की क्वांटिटी मैंने थोड़ी ज़्यादा ली है, क्योंकि ये जो मसाला बना रहे हैं ना भरवा मिर्ची का, तो उसको दूसरी सब्ज़ी में भी हम आसानी से यूज़ कर सकते हैं गाइस। तो यहाँ पर बिल्कुल रेडी है अपने सींगदाना। तो हम क्या करेंगे, उसको ट्रांसफ़र कर लेंगे एक प्लेट में और यहाँ पर हम लेंगे 1 कप जितना Sesame seeds यानी कि वाइट तिल। तो उसको भी हमें करीबन आधे मिनट तक ही ड्राई रोस्ट करना है, क्योंकि क्या होता है गाइस कि जब हम गरम तवे पे डालते हैं ना अपने Sesame seeds यानी कि वाइट तिल, तो वो चटकने लगते हैं और बहुत ही जल्दी वो ड्राई रोस्ट हो जाते हैं। तो करीबन आधे मिनट ही जाएगा उसको ड्राई रोस्ट करने में। तो उसको भी ट्रांसफ़र कर लेते हैं प्लेट में और आगे बढ़ते हैं अपनी रेसिपी की ओर। तो यहाँ पर करीबन 1 टेबल स्पून जितना हमने oil लिया है, कुकिंग oil, और उसमें ऐड करते हैं करीबन 1 कप जितना besan गाइस हम यहाँ पर ऐड करेंगे और उसे हमें रोस्ट करना है बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पे। और अगर हम लो फ्लेम पे भी करते हैं ना तो काम चल जाता है अपना, क्योंकि ये जो besan होता है ना उसकी जात बहुत ही नाजुक होती है, तो बहुत ही जल्दी जल जाता है यहाँ पर। तो बस हमें वही बात का ख्याल रखने का है और कंटिन्यूसली चलाते रहने का है यहाँ पर। और हाँ दोस्तों, यहाँ पर जो besan है ना उसकी एक खासियत है कि जैसे जैसे हम उसे रोस्ट करते हैं ना, वैसे वैसे एक बहुत ही बढ़िया सी ऐसी खुशबू यानी कि अरोमा आने लगती है अपनी इस besan में से। तो ऑटोमेटिक ही हमको पता लग जाता है कि अपना besan अच्छे से कुक हो रहा है गाइस। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि बिल्कुल अपना besan यहाँ पर कलर भी थोड़ा चेंज हो गया है और एक काम करने में करीबन दो से अढ़ाई मिनट ही जाएगा गाइस। तो यहाँ पर बढ़िया सा ऐसा अपना बेसन रोस्ट होके रेडी हो गया है गाइस। तो यहाँ पर बिल्कुल कच्चापन भी निकल गया है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और आगे बढ़ते हैं अपनी रेसिपी की ओर। तो यहाँ पर जो हमने पीनट यानी कि सिंगदाना को जो रोस्ट किया था ना, उसके सब छिलके निकाल दिए। तो उसको ट्रांसफ़र कर लेंगे एक मिक्सी जार में और उसके साथ ही हम यहाँ पर ऐड कर देंगे रोस्ट किए हुए Sesame seeds यानी कि तिल। तो उसका हमें यहाँ पर दरदरा सा पाउडर बनाना है, तो बना लेते हैं अपना यहाँ पर दरदरा सा पाउडर गाइस। हाँ तो दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल रेडी है अपना सिंगदाना और Sesame seeds यानी कि वाइट तिल का पाउडर, जो अपनी इस रेसिपी को बहुत ही नटी टेस्ट देने वाला है गाइस। तो बहुत ही बढ़िया टेस्ट अपना इन्हेंस हो जाता है जब हम इसी तरह से कुछ ऐड करते हैं ना अपनी रेसिपी में गाइस। तो चलो आगे बढ़ते हैं अपनी रेसिपी की ओर। तो यहाँ पर अपना हीरो INGREDIENTS यानी कि मेन INGREDIENTS मिर्ची, हरी वाली मिर्ची, जो हमने यहाँ पर जो मिर्ची यूज़ की है ना उसको बोलते हैं Vadhvaani Mirchi. और ये Vadhvaani Mirchi मतलब कि गुजरात में एक वढवाण करके सिटी है, वहाँ का ये मिर्ची है और बहुत ही वेल नोन मिर्ची है, इसीलिए उसका नाम Vadhvaani Mirchi कहा जाता है। और ये जो मिर्ची है ना साइज़ में मीडियम बड़ी होती है और तीखी भी बहुत ही कम होती है गाइस। तो ऐसे टाइप की रेसिपी हम जब ट्राई करते हैं ना तो क्या होता है कि जो भी फीलिंग्स हम अंदर भरते हैं ना वो अच्छे से स्टफ हो जाती है ना, तो बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट मिलता है गाइस। तो सबसे पहले तो हमने ये Vadhvaani Mirchi को अच्छे से पोंछ लिया है, साफ़ कर लिया है और स्लीट भी लगा लिए। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, जितने भी हो सकेंगे ना उतने सीड्स निकालेंगे। और वैसे भी ये Vadhvaani Mirchi होती है ना, इसमें बहुत ही कम सीड्स रहते हैं गाइस। तो यहाँ पर सबको हमने अच्छी तरह से कट लगा लिया है अपनी मिर्ची को। हाँ तो दोस्तों अब यहाँ पर बारी है KathiyaVaadi Bharva Mirchi का मसाला बनाने की गाइस। तो जो गुजरात काठियावाड़ है ना उसकी कोई भी रेसिपी ले लो बहुत ही बढ़िया होती है। अगर आपने काठियावाड़ी खाना नहीं टेस्ट किया तो कुछ भी टेस्ट नहीं किया, इतना बढ़िया होता है काठियावाड़ी खाना गाइस। तो यहाँ पर हमने जो रोस्ट किया है ना बेसन, उसको ले लेते हैं, उसमें ऐड कर देते हैं। हमने यहाँ जो पीनट और Sesame seeds यानी कि वाइट तिल का दरदरा सा पाउडर बनाया है ना उसको ऐड कर देते हैं गाइस। तो बहुत ही नटी टेस्ट भी मिलता है और जो बेसन ऐड करते हैं ना तो उसके हिसाब से खस्तापन भी आता है, टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया सा आता है। तो यहाँ पर ऐड कर देते हैं वन चौथाई चम्मच जितना हल्दी पाउडर और एक चम्मच जितना Dhaniya Jeera powder और यहाँ पर पीसी हुई शक्कर डालेंगे एक चम्मच। सबको अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं, मिला लेते हैं और अकॉर्डिंग टू टेस्ट हम यहाँ पर ऐड कर देते हैं salt और थोड़ा Kashmiri lal mirch, क्योंकि ऑलरेडी हमारे मिर्ची में थोड़ा तीखापन होता है गाइस। तो इसके साथ ही हम यहाँ पर वन चौथाई चम्मच जितना Garam Masala यानी कि सब्ज़ी मसाला भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो। और हरे वाले धनिए को तो हम कभी स्किप ही नहीं कर सकते गाइस। तो यहाँ पर सबको अच्छी तरह से ऐड करके मिला देते हैं, मिक्स कर देते हैं गाइस। तो बहुत ही चटपटा सा टेस्ट आता है मसाले का और बहुत ही अपना कोई भी रेसिपी में ये मसाला आप ऐड करते हैं ना तो उसका टेस्ट बहुत ही इन्हेंस हो जाता है गाइस। तो यहाँ पर जो मसाला है ना मैं थोड़ा साइड में रख देती हूँ, क्योंकि आप जब बैंगन और आलू की सब्ज़ी बनाते हैं ना भरवा, तो उसी में भी बहुत ही बढ़िया टेस्ट मिलता है गाइस। तो यहाँ पर अब ऐड कर देते हैं lemon juice, आधे जैसा lemon juice गाइस। तो बहुत ही चटपटी सी होने वाली है आज की ये रेसिपी। <laughs> तो दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल रेडी है अपना KathiyaVaadi Bharva Mirchi का मसाला, जब बिल्कुल चटपटा है, टेस्टी है और यकीन मानिए गाइस आज के बाद आपके घर में मिर्ची नहीं खाने वाले लोग भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करेंगे गाइस। इतनी चटपटी और इतनी टेस्टी होती है KathiyaVaadi Bharva Mirchi. और अगर आप ये बारिश के मौसम में ट्राई करते हैं ना गर्मा गर्म गाइस, तो आपका खाने का टेस्ट को सौ गुना बढ़ा देने वाली है ये रेसिपी। और हाँ गाइस, हमने यहाँ पर जो मसाला रेडी किया है ना उसका यूज़ आप भरवा करेले में भी कर सकते हो, उसका यूज़ आप जो भरवा बैंगन और पोटैटो की सब्ज़ी बनाते हैं ना उसमें भी कर सकते हो। और मज़े की बात ये भी है कि आप ये रेसिपी को यानी कि मसाले को आठ दिन तक स्टोर भी कर सकते हो, क्योंकि इसमें जो भी INGREDIENTS हमने यूज़ किए ना सब रोस्ट किए हुए किए हैं गाइस, तो आसानी से आप उसको स्टोर भी कर सकते हो। लेकिन हमने यहाँ पर जो हरा वाला धनिया डाला है ना तो उसमें थोड़ा मॉइस्चर रहता है, तो आप हो सके तो फ्रिज में ही रखना अगर आप ये मसाला स्टोर करना चाहते हैं। तो जब भी आपको कोई भरवा सब्ज़ी बनानी है ना तो गाइस बहुत ही ईजी हो जाता है काम। हाँ, तो यहाँ पर अपनी KathiyaVaadi Bharva Mirchi बिल्कुल स्टफिंग होकर रेडी है। तो आगे बढ़ते हैं अपनी रेसिपी की ओर। तो यहाँ पर हमने नॉन स्टिक पैन ली है गाइस और उसमें ऐड करते हैं दो टेबलस्पून जितना oil. और गर्म होने के बाद oil हम यहाँ पर एक के बाद एक सब अपनी भरवा मिर्ची को अरेंज कर लेते हैं। लेकिन हम यहाँ पर जो भी काम करेंगे ना गाइस लो फ्लेम पर ही करेंगे। हाँ, तो यहाँ पर KathiyaVaadi Bharva Mirchi को अरेंज करने के बाद हम करीबन आधे मिनट तक उसको बिल्कुल लो फ्लेम पे उसको कवर करके कुक करेंगे, क्योंकि हमारी जो मिर्ची है ना उसको कुक करना ज़रूरी है। तो आधे मिनट के बाद हम अपनी सब मिर्ची को पलट लेते हैं। तो ऑलरेडी जो हमने मसाला यहाँ पर फिल किया है ना वो कुक किया हुआ ही है, क्योंकि हमने यहाँ पर जो बेसन यूज़ किया है, जो हमने पीनट यूज़ किया है, जो हमने Sesame seeds यूज़ किया है, सब हमने रोस्ट करके ही किया है, तो उसको ज़्यादा कुक करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जो मिर्ची है ना उसमें एक क्रिस्पीपन लाने के लिए, उसका कच्चापन निकालने के लिए रोस्ट करना ज़रूरी है। तो वापस हम कवर करते हैं करीबन 10 से 15 सेकंड के लिए। तो अभी हम क्या करेंगे, हमने यहाँ पर थोड़ा मसाला बचा कर रखा था तो उसको हम स्प्रिंकल कर लेते हैं अपने इस भरवा मिर्ची के ऊपर। तो क्या होता है गाइस कि सब अपनी मिर्ची अंदर से तो स्टफ की हुई है ही, लेकिन ऊपर से ऐसे मसाला स्प्रिंकल करेंगे ना तो ऊपर का टेस्ट भी बहुत ही इन्हेंस हो जाता है गाइस। तो अब हम क्या करेंगे, दो टेबलस्पून जितना पानी लेके ऊपर स्प्रिंकल करेंगे थोड़ा, तो क्या होगा कि मसाला अच्छे से मिर्ची के ऊपर कोट हो जाएगा। लेकिन जैसे ही हम पानी स्प्रिंकल करेंगे ना तो तुरंत जो बेसन है ना वो पानी सोख लेता है। तो वापस हम यहाँ पर दो टेबलस्पून जितना पानी स्प्रिंकल करके उसको हल्के हाथों से बिल्कुल थोड़ा अलट पलट कर लेंगे।
और वापस उसको कवर करके लो फ्लेम पे करीबन आधे मिनट तक ही हम कुक करेंगे, ताकि क्या होगा कि एक बढ़िया सी स्मोकी फ्लेवर भी मिल जाएगी और यहाँ पर जो मसाला है ना वो भी मिर्ची के ऊपर एकदम अच्छे से कोट हो जाएगा गाइस। तो यहाँ पर बिल्कुल रेडी है अपना चटपटा सा ऐसा टेस्टी सा ऐसा KathiyaVaadi Bharva Mirchi गाइस, जो हाईली रिकमेंडेड रेसिपी है। और यहाँ पर अगर आप ये बारिश की सीज़न में ट्राई करते हो ना, बरसात के मौसम में गाइस, तो डैम श्योर की आपके घर वाले आपकी तारीफ़ करके नहीं रुकेंगे। हाँ तो दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल सर्व होने के लिए रेडी है अपना KathiyaVaadi Bharva Mirchi गाइस। तो कहीं मत जाइएगा क्योंकि eating and plating is the most beautiful part of this recipe guys. और ट्रस्ट मी गाइस, अगर आप ये रेसिपी ट्राई करते हो ना तो आपके खाने का टेस्ट को सौ गुना बढ़ा देने वाली है ये रेसिपी गाइस। और हाँ गाइज, यहाँ पर वेरी सॉफ्ट रिमाइंडर कि आप मेरी वीडियोस, मेरी रेसिपीज़ पसंद कर रहे हो और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लेना गाइज।
तो हाय गाइस, कैसे लगी मेरी आज की रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे विजिट कर रहे हो तो like, share and subscribe my channel and hit the bell icon. So क्या होगा कि मेरे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी टाइम टू टाइम, और वो भी बिल्कुल फ्री में गाइस। तो मिलती हूँ जल्दी ऐसी प्यारी प्यारी अमेजिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए कीप स्माइलिंग। जय हिंद, वंदे मातरम, tata and thanks for watching. Bye bye.